Chopra NEET PG information YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे डॉक्टर्स, लंबे इंतजार के बाद ऑल इंडिया पीजी का शेड्यूल जारी हो चुका है, साथ ही साथ स्टेट का शेड्यूल भी जारी हो गया है। तो आज इस वीडियो में हम ऑल इंडिया और State Schedule के बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको ये बताऊँगा कि आपके Rank पर आपको कौन सी ब्रांच में कौन सा बेस्ट medical college मिल सकता है, इसके बारे में हम कैसे जानेंगे, इसके बारे में भी हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम शेड्यूल देख लेते हैं ऑल इंडिया का। तो इसमें registration 20 सितंबर से स्टार्ट हो गए हैं, लास्ट डेट 17 नवंबर 24 है इसमें, और चॉइस फिलिंग 8 नवंबर से लेके 17 नवंबर 24 तक है। चॉइस लॉकिंग 17 नवंबर से लेकर के 17 नवंबर रात ग्यारह बज के पचपन मिनट पर है, शाम चार बजे स्टार्ट हो जाएगी चॉइस लॉकिंग, और रिजल्ट 20 नवंबर को आ जाएगा और रिपोर्टिंग 21 से 27 नवंबर तक रहेगी। तो ये first round का शेड्यूल है। second राउंड के registration 4 से 9 दिसंबर तक रहेंगे, चॉइस फिलिंग 5 से 9 दिसंबर तक रहेगी, रिजल्ट 12 दिसंबर को आ जाएगा। थर्ड राउंड का शेड्यूल देखें तो 26 दिसंबर से 1 जनवरी तक रहेगा और चॉइस फिलिंग 27 से 1 जनवरी तक ही रहेंगी, रिजल्ट 4 जनवरी को आ जाएगा। स्ट्रे वैकेंसी का 18 जनवरी से 21 जनवरी तक रहेगा registration, चॉइस फिलिंग 18 से 21 जनवरी रहेगा, रिजल्ट 24 जनवरी को आ जाएगा। तो ये तो MCC का शेड्यूल है। अब देखते हैं हम स्टेट के साथ साथ MCC के साथ साथ स्टेट का शेड्यूल भी देखते हैं। तो first round का जो counseling रहेगी वो ऑल इंडिया की 20 सितंबर से लेके 20 नवंबर 24 तक रहेगी, और इसमें स्टेट Counselling जो रहेगी वो 18 नवंबर से 27 नवंबर तक रहेगी। Last date joining all India की 27 नवंबर रहेगी और स्टेट की 4 दिसंबर रहेगी। Second round counselling all India की 4 से लेके 12 दिसंबर तक रहेगी, स्टेट की 12 दिसंबर से 23 दिसंबर तक रहेगी। लास्ट डेट ज्वाइनिंग 24 दिसंबर, सॉरी 20 दिसंबर से लेकर के आ, ये स्टेट की 28 दिसंबर तक रहेगी। राउंड 3 की जो MCC की Counselling रहेगी वो 26 से लेके 1 जनवरी तक रहेगी और स्टेट की 7 जनवरी से 13 जनवरी 25 तक रहेगी। लास्ट डेट ज्वाइनिंग 13 जनवरी 25 ऑल इंडिया की रहेगी, स्टेट की 18 जनवरी 25 रहेगी। Stray vacancy round MCC का 18 से लेके 24 जनवरी रहेगा और स्टेट का stray vacancy round 25 से लेके 30 जनवरी 25 तक रहेगा। लास्ट डेट ज्वाइनिंग 30 जनवरी 25 MCC की रहेगी और लास्ट डेट ज्वाइनिंग 5 फरवरी 25 रहेगी स्टेट की, और ये 5 फरवरी 25 लास्ट डेट ज्वाइनिंग रहेगी। इसके बाद में पीजी का कोई एम, एम, admission नहीं रहेगा। जो एकेडमिक सेशन है वो 20 दिसंबर 24 से स्टार्ट हो जाएगा। तो ये शेड्यूल था ऑल इंडिया और स्टेट दोनों का। सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आपको आपकी Rank पर कौन सा College मिलेगा, कहाँ पर आपको College मिल सकता है, कौन सी बेस्ट ब्रांच मिल सकती है, कितनी Rank पर मिल सकती है और क्या Marks पर मिल सकती है, कौन सी कैटेगरी में। तो ये जानने के लिए हमने आपके लिए बुक तैयार की है और इस बुक की मदद से आप अपने Counselling आसानी से करवा सकते हैं। इसमें पहले मैं यूजी की बुक लिखते आ रहा था, लेकिन इस साल से पीजी की बुक भी पब्लिश की है। ये आपके लिए काफी फायदेमंद रहेंगी अगर आप पीजी में admission देख रहे हैं तो। इससे आपको एक Idea लग जाएगा कि आपको कौन सी ब्रांच बेस्ट मिल सकती है, कितनी Rank पर कौन सी ब्रांच किस स्टेट में कौन सी College मिल सकती है, क्योंकि अभी आपके पास में Rank आ चुका है। तो इसके लिए मैं आपको पूरा प्रोसीजर समझा देता हूं कि कैसे आपने चेक करना है और क्या-क्या फैसिलिटी इस बुक में अवेलेबल है। मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी इसमें। तो ये जो Counselling गाइडेंस है इसमें all india quota के बारे में समझा रखा है। all india quota के बारे में इसमें सब कुछ समझा रखा है। all india quota के साथ साथ सेंट्रल यूनिवर्सिटी जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी है, AMU है, BHU है और इसमें साइकेट्री रांची है, तो ये इन सब के बारे में समझा रखा है। साथ ही साथ डीएनबी के बारे में भी बहुत अच्छी तरह से इसमें समझाया है। इसमें MD, MS, diploma courses, DNB diploma, इन सब के बारे में अच्छी तरह से समझाया है। अब इसमें क्या-क्या समझाया है वो मैं आपको यहाँ पर ब्रीफली बता देता हूँ, आपको कैसे कैसे इससे फायदा हो सकता है। इसमें एक तो सबसे पहले Counselling के बारे में समझाया गया है कि आपको Counselling कैसे करवानी है, कौन-कौन सी Counselling होती है, किस प्रकार से Counselling करवानी है। इसमें प्रीवियस ईयर की Marks वर्सेस Rank दे रखी है कि कितने साल पर कितनी Marks पर कितनी Rank थी, तो ये प्रीवियस ईयर का इसमें डाटा दे रखा है। इसमें लिस्ट दे रखी जो MCC द्वारा कौन-कौन से एमडी, एमएस और डिप्लोमा course में admission करवाया जाता है। इसके बारे में आपको जानकारी बहुत ही जरूरी है, क्योंकि कौन-कौन से course हैं, कौन-कौन सी ब्रांच हैं जिनमें आपको admission मिल सकता है और MCC द्वारा इसकी कौन-कौन से ब्रांच में Counselling करवाई जाती है, admission दिया जाता है। ऐसे ही डीएनबी course के लिए है लिस्ट इसमें कि ये ये course डीएनबी course हैं जो MCC द्वारा ऑफर किए जाते हैं। इसमें इसके बाद में all india quota की Seat Matrix दी गई है, एमएस, एमडी, डिप्लोमा और ये डीएनबी के लिए भी Seat Matrix दी गई है। ये स्टेट वाइज बॉन्ड डिटेल दी गई है, स्टाइफंड दिया गया है, स्टाइफंड एनुअल fees दी गई है all india quota की, सेंट्रल यूनिवर्सिटी की और डीएनबी कोटा की। तो इस प्रकार से इसमें ये सारी चीजें दी हुई हैं। अब इसमें लास्ट Cutoff दी गई है कैटेगरी वाइज। इससे आप ये Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन से स्टेट में लास्ट में कौन सा College मिल सकता है किस कैटेगरी में। ये एक लिस्ट आपके लिए बेनिफिशियल है यहाँ पर।
इसके बाद हर एक ब्रांच की category wise, college wise, round wise cut off दे रखी है। यहाँ पर राउंड वाइज कट ऑफ दे रखी है, जिससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको इस कैटेगरी में, इस राउंड में यहाँ पर admission मिल सकता है, क्योंकि पिछली Rank में और इस Rank में seat मिलने पे सेम सा ही प्रोसीजर होगा, यानी कि ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। तो इससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको कहाँ admission मिल सकता है। अब आप देख कैसे सकते हैं, ये क्या-क्या देख सकते हैं ये मैं आपको बताऊं। अब देखो यहाँ Seat Matrix दे रखी है all india quota के लिए, Seat Matrix है यहाँ पर एमडी, एमएस, डिप्लोमा कोर्सेज के लिए। इसके बाद में इस प्रकार से स्टेट वाइज बॉन्ड डिटेल दे रखी है, कौन से स्टेट में बॉन्ड है कौन से में नहीं है एमडी एमएस के लिए, ये सारी डिटेल दे रखी है। अब इसमें स्टाइफंड दे रखा है, एनुअल fees कितनी है, तो ये भी सारा इसमें सब कुछ समझाया गया है। अब इसमें stipend, annual fees central university के लिए दी गई है, डीएनबी कोटा के लिए दी गई है, यानी कि हर एक ब्रांच के लिए इसमें सब कुछ समझाया गया है इसमें। अब सभी ब्रांच के लिए इसमें कट ऑफ दी गई है, सभी कैटेगरी के लिए और सभी राउंड में। देखो ये कट ऑफ इस प्रकार से दी गई है, मैं आपको यहाँ पर ये समझा देता हूँ। जैसे कि मान लो वर्धमान महावीर है, कैटेगरी यहाँ ओपन है, इससे नीचे ओबीसी, ईडब्ल्यूएस सभी कैटेगरी की, ओपन कैटेगरी की एमडी रेडियो डायग्नोसिस में वर्धमान में first round में ऑल इंडिया Rank 13 गई थी, पिछले साल का ये है। second में कोई College अलॉट नहीं, थर्ड में कोई, क्योंकि आगे seat वैकेंट ही नहीं होके आई है इन कॉलेजेस में। तो आप ये भी Idea लगा सकते हैं कि इनमें जो फर्स्ट में College मिल जाती है टॉप की, वो College मिल जाती है, बाद में College नहीं मिलती है। तो इस प्रकार से आप एक Idea लगा सकते हैं आपकी Rank क्या है, उस Rank पर जैसे कि मान लो आपकी Rank 32 है तो इस Rank पर ये ये College मिल सकते हैं, इससे नीचे ये College मिले हुए हैं तो वो तो आपको मिल ही जाएंगे, इससे ऊपर भी ये College हैं और आपका ये College आ रहा है। इसमें first round में ये College मिला था, second में इतना डिफरेंस रहा था, फर्स्ट में 132, second में 185, थर्ड और फोर्थ स्टेप में मिला नहीं था, क्योंकि ये टॉप College हैं तो आगे seat इनमें वैकेंट रहती नहीं है। तो इस प्रकार से आप एक Idea लगा सकते हैं, पूरा सभी ब्रांचों का Idea लगा सकते हैं। ये तो मैंने आपको एक एमडी रेडियो की बताई है डायग्नोसिस की। इस प्रकार से ओबीसी कैटेगरी में भी इसी प्रकार से सेम दे रखा है, तो इस ओबीसी कैटेगरी में भी देख सकते हैं। और इसके बाद में दूसरा जैसे रेडियो डायग्नोसिस में डिप्लोमा है तो डिप्लोमा में ओपन कैटेगरी की कौन सी College में क्या कट ऑफ रही थी, ये सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है। तो इससे आप एक Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन सी ब्रांच मिल सकती है, कौन से स्टेट में मिल सकती है, कौन सी College मिल सकती है, वो पिछले साल first round में कितनी Rank पर मिली थी, जो पिछले साल मिली थी वही इस बार भी मिलने की, क्योंकि Rank में फर्क नहीं पड़ता है, Rank के थोड़ा बहुत ही फ्लक्चुएट होता है, इसमें ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है।
अब जैसे कि मान लो मैंने यहाँ डिप्लोमा रेडियो डायग्नोसिस का ओपन कैटेगरी का बताया है, यहाँ पर ओपन कैटेगरी की ये कट ऑफ डीएनबी कोटा के लिए है, ये डिप्लोमा कोर्सेज के लिए है। तो इस प्रकार से आप इसमें देख सकते हैं, एक पूरा कैलकुलेशन निकाल सकते हैं, एक व्हाइट पेज पर लिख सकते हैं आपकी मेरे को इन इन ब्रांच में ये ये College मिल सकती है। ये बुक आपके लिए काफी बेनिफिशियल सब मिल होगी इसमें। अब इसमें पीडियाट्रिक्स में देखते हैं हम ओबीसी कैटेगरी में, इसी प्रकार से इसमें भी सारा समझाया गया है, first round, second round, third round. तो ये मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, बाकी इस बुक में बहुत कुछ है। आपको डीएनबी कोटा में देखना है, आपको ऑर्थो में देखना है, ओपन कैटेगरी में कौन सी Rank पर कौन सा College मिला हुआ है। ये बुक मैंने बड़ी मेहनत से बनाई है दोस्तों, और एक ही जगह आपको सब कुछ मिल रहा है। कहने का मतलब आपको सारे राउंड एक ही जगह मिल रहे हैं, कैटेगरी एक ही कैटेगरी में कौन से College में क्या कट ऑफ रही है। जैसे कि डिप्लोमा है टीबी एंड चेस्ट, इसमें है, फैमिली मेडिसिन में है, तो ये सारी की सारी कट ऑफ दी गई है, जिससे आप एक Idea लगा सकते हैं। जैसे MCS neuro surgery six year course है और डायरेक्ट सिक्स ईयर न्यूरो सर्जरी का इसमें ओपन कैटेगरी में ही seat होती है, तो ये सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है। तो कट ऑफ से आप एक Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन सी College मिल सकती है, कौन सी कैटेगरी में, कौन से स्टेट में कौन सी ब्रांच मिल सकती है, जिसकी fees क्या होगी, ये सारा सब कुछ समझा दिया है, जिससे आप पूरा एक Idea लगा सकते हैं इस बुक से। अब Counselling प्रोसेस भी दिया गया है इसमें, first round की कंडीशन क्या है, कितनी fees जमा होगी, कैसे कैसे आपको Counselling करवानी है, इस फ्लो चार्ट से भी समझा दिया गया है कि ऐसे ऐसे आपको first round में ज्वाइनिंग से फ्री एग्जिट है, कोई नुकसान नहीं होगा। second राउंड में आपको ज्वाइन करनी पड़ेगी, नहीं तो सिक्योरिटी मनी का नुकसान है। तो इस प्रकार इसमें सारा first round में क्या कंडीशन है, ये पॉइंट वाइज मैंने सब कुछ समझा रखा है, जो आपको कहीं नहीं मिलेगा इस बुक के अलावा। जो मैं यूजी की बुक लिखता था वो स्टूडेंट के काफी हेल्पफुल रहती थी। इसी विचार काफी स्टूडेंट का मेरे पास में ऐसे कमेंट्स आ रहे थे, क्योंकि 2016 से मेरे साथ बच्चे जुड़े हुए हैं, तो उनका अभी mbbs कंप्लीट हो गया है, वो पीजी के admission सर्च कर रहे हैं, तो उनके लिए ये बुक काफी हेल्पफुल रहेगी। और उन्होंने मेरे को कमेंट्स लिख के काफी बार बोला है कि सर जिस प्रकार से आप यूजी की बुक लिख रहे हैं, इस प्रकार से पीजी की बुक भी पब्लिश कीजिए ताकि हमारे को फायदा हो सके। अब इसको डाउनलोड करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही मोर पर क्लिक करेंगे आपको इन बुक्स का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पर जैसे यहाँ मैंने ऊपर ऊपर पीजी की बुक का लिंक दे रखा है, ये जो मैंने आपको सब कुछ समझाया है वो पीजी की बुक में मिल जाएगा, और ये नीचे यूजी की बुक का लिंक दिया गया है। इसको आप हमारी वेबसाइट है W W W dot Chopra education dot in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप डाउनलोड पेज पर पहुंच जाएंगे, तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी इस बुक के बारे में, ताकि आप पीजी की Counselling अच्छी तरीके से करवा सकते हैं, आपको हर चीज का नॉलेज हो सके, कौन सी College आपको कितने Marks पर कहां पर मिल सकती है, कितनी Rank पर मिल सकती है, ये सारा सारा आपको Idea हो जाएगा इसमें। तो।
बाकी अपडेट्स के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी। जैसे ही Counseling स्टार्ट हो जाएगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay चोपड़ा आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।